यह दिखे कितना सुन्दर दिख रहा है यह लैकटॉप यहाँ पे आपको टफ गेमिंग लिखा हुआ दिख जाता है बात करें इसके पोर्ट्स की तो यहाँ आप देख सकते हैं हलो एंट रंकों गाईज मैं हुआ तो इस वाली वीडियो में मैं अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ आसूस के एक नए वाले लाप्टॉप का तो चलिए चुरू करते हैं तो जैसा कि अब आप लोग देख सकते हैं यह है आसूस का नया लाप्टॉप आसूस टफ एशुष्कीन तो चलिए करते हैं अन्बॉक्सिंग तो सब सब पहले मुझे चाहिए एक सिजर और चलिए कट करते हैं इसे अब देख सकते हैं आप एक सील है वाह क्या बात है आप देख सकते हैं लाप्टॉप कितनी अच्छी तरीके से पैक है यहां पे इन लोगों ने सेफटी का बहुत ही ज्यादा ध्यान रखा हुआ है और चलिए अब निकालते हैं लाप्टॉप को और पहले जो मेल माटेरियल है उसे थोड़ा साइड में रख कि आसोस की तरफ से आता है कोर्वाइन परता नहीं है इसला हम लोग भी नहीं नहीन पढ़ेंगे और यहां पर डेख सकते हैं आप मि basis कार्ट आए इसका इसे बहुन पर रखते हैं और यहां पर और बहुत सारे तो ये है इस laptop का charging cable जो की 200 watts का है इसे भी side में रखता है ये एक और cable है charging के लिए और अब इस दब्ले में कुछ नहीं बता हुआ है तो अब मैं इस laptop को इसके धैले से बाहर निकालता हूँ को है कök चो यह देखिए ये कितना सुद्नक्र देख रहा है आप देख सकते हैं यह यह अपर आपको टफ गेमिंग के लोगो बना हुआ है यहां पर आपको टफ treated मआनी धिक्स जाता है बात करें इथे ब्लॉ drives की तो यहां आप देख सकते हैं यहां पे आपको charging का port, LAN cable, HDMI port और यहां पे आप देख सकते हैं तू USB ports हैं और यहां पे Type-C और headphone के लिए jack दिया हुआ है और इस side एक USB port है और यहां पे air ventilation के लिए hold दिये गया है तो जैसा कि आप लोग यहां पे देख सकते हैं यहां पे air vents हैं यहां पे एक side में दिया हुआ है और दो air vents कीछे दिये हुआ है तो यहां पे cooling में कोई भी दिकर्ट नहीं होने वाली है यहां पे dual fan self cleaning system भी लगा हुआ है तो चलिए खोलते हैं इसके display को और देखते हैं तो यह दिखिए कितना सुन्दर दिख रहा है यहां पे आपको camera मिल जाता है और आप देख सकते हैं इसके keyboard को इसमें आपको RGB keyboard मिल जाता है तो इस laptop में आपको मिल जाता है Ryzen 9 5000 series का जिसके अंदर आपको 8 cores मिल जाएंगे जो कि आपको editing और gaming में बहुत ही ज्यादा helpful होंगे साथी साथ बात करें इसके graphics card की तो इसमें आपको मिल जाता है RTX 3070 6 GB VRAM के साथ जो कि आपको बहुत ही ज्यादा अच्छी quality और अच्छी performance देगा इस laptop के अंदर आपको 8 GB के 2 sticks मिलते हैं तो इसके अंदर आपको total 16 GB RAM मिल जाता है storage की बात करें तो इसमें आपको 512 GB SSD मिलता है जो कि आपके data read and write speed को बहुत ही ज्यादा बूस्ट करता है उसे enhance करता है screen size की बात करें तो इसमें आपको 15.6 inch का screen मिल जाता है और इसमें आपको 144 Hz का refresh rate मिल जाता है जो कि gaming करने के लिए या फिर editing करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है इसके display की बात करें तो इसके display में एक अच्छी खासी accuracy, color accuracy तो अब बात करते हैं इसके usage और performance की इसके अंदर आपको मिल जाता है RGB keyboard और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे धेर सारे buttons में जाता है यहाँ पे WASD का जो button है वो अलग से highlight है क्योंकि इससे आप gaming करेंगे उसके बात करें इसमें mouse tracking pad की तो यह भी बहुत स्मूथ है मैं इसे अपने हाथों से कुकर देख सकता हूं यह बहुत ही ज्यादा स्मूथ है आपको यहाँ दो बटन से मिल जाते हैं left click और right click अब बात करते हैं इसके price की यह laptop आपको 1,19,000 में मिलेगा लेकिन अगर आप जाजरिया कंप्यूटर से लेते हैं तो price negotiable है साथ आप इसे जाजरिया कंप्यूटर के website पे जाकर जाजरिया कंप्यूटर के application को download करके या फिर यहाँ पे हमारे shop में visit करके भी ले सकते हैं सारे links आपको description में मिल जाएंगे अगर आप इस laptop को हमारे YouTube वीडियो के माधियम से या Facebook के वीडियो के माधियम से देख कर आते हैं तो इसमें आपको assured gift भी मिलेंगे जो की एक बहुत अच्छी बात है इसके साथ आपको एक bag मिलेगा और कुछ accessories मिल जाएंगे मैं हूं अतुर सर्मा इजादत चाहूंगा अगर आपको ये laptop अच्छा लगता है तो हमारे शॉप में जरूर विजिट करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को like करें comment करें और चैनल को subscribe करें